अमिताभ बच्चन और स्टॉक भी ए बी से शुरू होता है, A B F R L, <laughs> यानी है ना, Aditya Birla fashion retail and retail limited.
आहा, क्या बात है।
तो अब जो पहले भी हमारी रिकमेंडेशन लिस्ट में रह चुका है, फिर मेरे ख्याल से तब तो हमने शायद दो सौ रुपये से नीचे में इसको रिकमेंड किया, सवा सौ, एक सौ तीस रुपये के आसपास रिकमेंड किया था।
हम्म।
दिवाली स्टॉक रहा हुआ, आपके डेटा निकाल के आप बताएंगे। फिलहाल टारगेट बता दूं पहले चार सौ, चार सौ पचहत्तर और पाँच सौ पचहत्तर तक के टारगेट के लिए एक से तीन साल का व्यू रखें। टारगेट हम आगे आगे और रिवाइज करते चलेंगे। दस परसेंट फॉल पर एस आई पी करें। दीप, एक मैं आपको बताऊंगा, इस बार जो हमने नवरात्रि में स्टॉक्स दिए उनमें एक थीम अगर आप पकड़ पाएँ तो बहुत क्लियर कट है। Trent, Siyaram silk mills, Arvind fashion और चौथा A B F R L.
हम्म। जी। हम्म। Yes.
Retail और टेक्सटाइल दोनों का कॉम्बिनेशन और स्पेशली वो वो कंपनियां जो प्रीमियम प्रोडक्ट्स बना रही है उस पर हम अगले एक साल डेढ़ साल के लिए बहुत बुलिश हैं। और ये स्टॉक आप देखिएगा साल भर बाद आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि बढ़िया कंजम्पशन स्टोरी बनती दिख रही है। ब्रांडेड अपैरल सेगमेंट में कंपनी दिग्गज है, मजबूत ब्रांड पोर्टफोलियो है कंपनी का, एक से एक तगड़ी ब्रांड्स हैं, आप देखते रह जाएंगे गिनेंगे। स्टोर एक्सपांशन काफ़ी किया है कंपनी ने, ऑलरेडी उस पर इन्वेस्ट कर चुके हैं और अब उसको करने के बाद यहाँ पर ग्रोथ भी आएगी और प्रॉफिटेबिलिटी भी बढ़ेगी। फाइनेंस कॉस्ट और डेप्रिसिएशन, यही इस कंपनी की समस्या है। ट्रेंट और इसमें एक ही फ़र्क है, ट्रेंट और इनकी ईबिटा लेवल पर दोनों कंपनियां अच्छी परफॉर्म कर रही है, लेकिन जैसे ईबिटा के नीचे आप आते हैं तो डेप्रिसिएशन की और फाइनेंस कॉस्ट ABFRL को मार रही है और ट्रेंट वहीं पर माहौल बना रही है।
हम्म।
सो अगर ABFRL थोड़ा भी अपना एक बार कैपिटल इंडक्शन करके ये इंटरेस्ट कॉस्ट कम कर ले और डेप्रिसिएशन तो अब धीरे धीरे एक्सपांशन हो चुका तो उसका फायदा मिलेगा, डेप्रिसिएशन अब कॉस्ट और बढ़ने वाली है नहीं, तो इससे हमें लगता है कि कंपनी घाटे से मुनाफे में आने की तैयारी में पिछले तीन साल में रेवेन्यू चालीस परसेंट की दर से बढ़ रहा है, यानी कि टॉप लाइन में प्रॉब्लम नहीं है, बॉटम लाइन में प्रॉब्लम है।
प्रॉब्लम नहीं।
जो मुझे समझ आ रहा है कि बिरला जी आप समझेंगे कि कहाँ से उसको ठीक करना है। महिंद्रा फैशन और लाइफस्टाइल बिजनेस का वर्टिकल डीमर्जर भी हो रहा है, उससे भी वैल्यू अनलॉकिंग होगी। हमें लगता है एक बढ़िया first class Aditya Birla group है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, कंपनी बहुत तगड़ी ग्रोथ में है, खाली एक प्रॉफिटेबिलिटी का इशू है, वो ठीक होने पर शायद भाव आपको ये मिलेंगे भी नहीं। सो एक ही अच्छा स्टॉक हो सकता है। और आज कुछ कुछ लोगों ने मुझे जवाब भी भेजे जिन्होंने, हाँ तो एक मैं ट्वीट दिखाना चाहता हूँ।
हम्म। कुछ लोगों के गेस, हाँ।
<clears throat> आशीष कुमार बोथरा साहब ने, उन्होंने सही गेस किया कि ये आदित्य बिरला होगा, लेकिन पार्शियली गेस किया है, पूरा नहीं, आदित्य बिरला ही लिखा है।
हम्म, पूरा नहीं किया। हाँ,
आ, लेकिन फिर भी मैं उनको क्रेडिट देना चाहता हूँ। पूछिए क्यों?
क्यों?
उनके नाम में भी तो ए भी है।
ये भी है।